और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी से निवेदन करता हूं कि पांच सौ रुपए के नोट पर हमारे रामचंद्र जी की तस्वीर हो। पांच सौ रुपए के नोट पर हमारे रामचंद्र जी की तस्वीर हो। ये भारत देश में सौ करोड़ हिंदू रहता है, ये सौ करोड़ हिंदुओं की डिमांड है, मांग है, और इस मांग को पूरा करें। अरे अमेरिका जैसे क्षेत्र में, अमेरिका जैसे क्षेत्र में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी की वर्ल्ड पीस बोर्ड कहकर वहां पर भी एक करेंसी चलाते हैं। और थाईलैंड में हमारे भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी और शिव जी की प्रतिमा को वहां कर भी करेंसी में चलाते हैं। और यूरोप में भी, यूरोप के शहर में राम नाम की करेंसी भी चलती है। और इंडोनेशिया जहां पर सत्तासी परसेंट मुसलमानों की आबादी है, वहां पर भी बीस हजार की नोट पर भगवान गणेश जी की प्रतिमा होती है। तो हमारे भारत देश में जो आज पूरा विश्व देख रहा है कि अयोध्या में राम मंदिर की स्थापना हो रही है, तो पूरे राम भक्तों की यह निवेदन है, राम जी की तस्वीर पांच सौ रुपए की नोट पे होनी चाहिए। मेरे भाइयों, आज कितना खुशी हो रही है आपको बताइए सचमुच में कि रामलला वहां पर विराजमान हो रहे हैं। अरे हम लोग कहते थे कि लाठी गोली खाएंगे, मंदिर वही बनाएंगे। कुछ लोग कहते थे मंदिर तो बनाओगे लेकिन तारीख नहीं बताओगे। तो आज वो लोग ये देख रहे हैं कि तारीख भी तय हो गई और मंदिर भी बन गया। बाईस जनवरी के दिन अयोध्या में भव्य राम मंदिर की स्थापना हो रही है। कोर्ट के आदेश पर, कोर्ट के आदेश पर, यही कोर्ट के आदेश पर मथुरा में भी कृष्ण जी का मंदिर बनेगा, कोई रोक नहीं सकेगा। यही कोर्ट के आदेश पर ज्ञानवापी की जो इलीगल रूप से जो बना हुआ है, कोर्ट का आदेश आएगा और वो हटेगा और वहां पे भी भव्य मंदिर बनेगा। मेरे भाइयों, कोई रोक नहीं सकेगा। अरे बाबर ने, औरंगजेब ने कईयों मंदिरें तोड़ी है, कईयों मंदिरें तोड़कर वहां पर पता नहीं क्या क्या उन्होंने बनवा दिया है, लेकिन सभी के सभी बनेंगे। लेकिन मैं हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री से निवेदन करना चाहूंगा कि हमारे महाराष्ट्र में वक्फ बोर्ड की बहुत सारी जमीनें, जो कईयों खेतों की जमीनें, कईयों किसानों की जमीनें इलीगल रूप से कब्जा हो गई है वक्फ बोर्ड के नाम पर।
आपको पता है ना ये वक्फ बोर्ड क्या है? ये वक्फ बोर्ड ऐसी एक चीज है, ऐसी एक एक्ट है, अगर सपोज ये ग्राउंड है, अगर चार लोग आकर एक छोटा सा पिटीशन लिखकर डाल दे कि ये वक्फ बोर्ड का लैंड है, तो लैंड को कोई नहीं बचा सकता। भारत के संविधान में कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ है कि एक बार वक्फ बोर्ड क्लेम कर दे तो उसको कोई नहीं बचा सकता। उतना स्ट्रांग वक्फ बोर्ड के कानून को बनाकर चले गए हमारे चिच्चा नेहरू जी। हमारे चिच्चा नेहरू जी को बहुत प्यार था। जब नाइनटीन फोर्टी सेवन में भारत और पाकिस्तान अलग हुआ तो वो समय पर बहुत सारे लोग भारत के दो टुकड़े करके पाकिस्तान भाग गए। तो हमारे चिच्चा नेहरू जी ने ये सोचा कि ये जो पाकिस्तान भाग गए इनकी जमीन को हम कैसे बचाया जाए। तो दुर्भाग्य देखिए, नाइनटीन फिफ्टी फोर में जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री लियाकत अली खान से मिलकर एक एक्ट का निर्माण किया गया और उस एक्ट को इंप्लीमेंट किया गया और एक्ट के अनुसार जो जो पाकिस्तान चले गए थे उनकी जमीनों को वक्फ बोर्ड का बोर्ड लगाकर वहां पर इनका कब्जा लगाया गया। दुर्भाग्य देखिए मेरे मित्रों, अगर हम इतिहास की अगर बात करें तो आपके महाराष्ट्र में एक लाख एकड़ वक्फ बोर्ड के पास जमीन है। आपके महाराष्ट्र राज्य में दो हज़ार नौ में इनके पास सिर्फ चार लाख एकड़ जमीन थी और दो हज़ार नौ से ले लेकर अभी तक इनके पास लगभग दस लाख एकड़ जमीन हो गई, यानी छह लाख जमीन, छह लाख एकड़ जमीन उन्होंने बढ़ा ली है। महाराष्ट्र में अगर मैं आपको बताना चाहूंगा तो सिर्फ पुणे में नौ हजार तीन सौ एकड़ जमीन इनके पास है, नागपुर में नौ हजार दो सौ एकड़ इनके पास जमीन है, नासिक में आठ हजार चार सौ एकड़ जमीन इनके पास है, कोंडाना में छह हजार एकड़ जमीन है और अमरावती में दो हजार आठ सौ एकड़ जमीन है। अगर मैं ऐसा इतिहास बताते जाऊं तो हर जगह पर इनके पास वक्फ बोर्ड के नाम पर जमीन कब्जा है। तो हमारे शिंदे जी से निवेदन करता हूं, शिंदे साहब, एक लाख एकड़ जमीन पर आपका कब्जा होना चाहिए।